Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel इस वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning playlist continue करेंगे Deep Learning में हम लोग Convolutional Lunar Network पढ़ रहे हैं और हमने अभी तक दो वीडियो पढ़े जहांपे मैंने आपको CNN का basics बताया और थोड़ा biological connection उसका बताया हमारे visual cortex के साथ अब आज के वीडियो से हम लोग CNN को एकदम खोल करके पढ़ना स्टार्ट करेंगे उसके अंदर जो जो components हैं एक एक करके हम उनको study करेंगे और आज के वीडियो में हम उसका सबसे important component पढ़ने वाले हैं Convolution Operation क्या होता है यह operation अगर आप समझ गए तो आपको CNN को समझने में ज़्यादा परिशानी नहीं होगी ठीक है तो let's start the video So अभी तक हमारी जो understanding है CNN के बारे में वहीं से हम लोग यह वीडियो स्टार्ट करेंगे So हमें अभी तक इतना बता है कि CNN जो होता है वो एक neural network ही होता है जिसका architecture is slightly different from ANN ठीक है क्योंकि यहाँ पर आपको थोड़े अलग type के layers दिखाई देंगे जिन पर से एक layer होता है convolution layer जो हम इस वीडियो में देखने वाले है इसके अलावा pooling layer होता है यहाँ पर और इसके अलावा phuny collected layer होता है जिसको आप dense layer भी बोलते हो ANN के terms में तो इन तीन तरह के layers से मिल करके हमारा CNN बनता है अब CNN के बारे में हमने यह जान लिया है कि CNN images के साथ बहुत अच्छा काम करता है और ऐसा इसलिए because CNN का जो architecture है जो working principle है वो based है हमारे खुद के visual cortex पे so एक बार मैं आपको summary में बता देता हूँ कि exactly कैसे CNN काम करता है उसका एक high level overview लेते है so आप roughly समझ सकते हो that this is a CNN जहाँ पे यह शुरू वाले जो layers है यह आपके convolution layers है और फिर यहाँ से यह वाला जो part है यह fully connected layer है तो होता क्या है कि CNN में आप जैसे ही एक image देते हो तो CNN क्या करता है कि वो पहले जो शुरू वाले layers होते है उनका काम यह होता है कि वो edge detection करते है edges find out करते है given image में because अगर आप सोच के देखो तो कोई भी image edges से मिलके ही बनता है तो इनको आप बोल सकते हो primitive features तो हमारे शुरू वाले layers का काम है हमारे given image के अंदर edges को detect करना और फिर जैसे जैसे आप deep जाते हो इस network में आगे वाले convolution layers का काम होता है उन edges को मिला करके थोड़े और ज़ादा complex features generate करना और फिर धीरे आप आगे जाते हो और आप classification जैसे task करते हो ठीक है तो the idea is very simple कि शुरू वाले layers primitive features खोजेंगे जैसे की edges आगे वाले features slightly complex features खोजेंगे और ऐसा करते करते जोडते जोडते हम last तक पहुंचेंगे और चीजों को completely identify करेंगे ठीक है अगर आप face detection का example लो तो आपका face edges से बना हुआ है edges से आप फिर धीरे-धीरे complex patterns बना रहे हो जैसे की eyes, nose, ears और फिर इनको जोड़-जोड़ करके आप complete face बनाने लग जा रहे हो और फिर आप उस complete face से identify कर रहे हो कि user वही है जिसे हम खोज रहे हैं या फिर नहीं तो this is the overall idea of CNN और clearly यहाँ पे जो सबसे important component है वो है ये convolution layer ये वाले layers ठीक है इनका ही main हम usage देखेंगे इस वीडियो में हमारे आज की वीडियो का target है convolution operation को in and out समझना जैसे ही आप ये समझ जाओगे CNN के लिए आपको जो सबसे पहली चीज required है वो आप समझ जाओगे अब आपको ये वीडियो समझने के लिए एक concept अच्छे से आना चाहिए और वो है images क्या होते है और उनको computer memory में कैसे store किया जाता है ठीक है तो हम दो तरह के images का बात करेंगे पहला image होता है gray scale images जिसको आप black and white image बोलते हो और दूसरा होता है RGB images जिसको आप colored images बोलते हो हम mostly इन्ही दो type के images के साथ काम करते है तो पहले मैं आपको एक example दिखाता हूँ कि memory में एक gray scale image कैसे store होता है जैसे कि ये है MNIST dataset में एक 0 का image और ये एक बहुत low resolution image है मतलब 28 by 28 pixels है so image basically pixel से बना होता है आप इस तरह का grid imagine कर सकते हो इस तरह का grid imagine कर सकते हो 28 by 28 का और हर grid एक number represent करता है between 0 to 255 0 मतलब black 255 मतलब white ठीक है कभी-कभी आप इसको normalize करके 0 से 1 के range में ले आते हो 0 का मतलब black 1 का मतलब white so you can see यही चीज मैंने यहाँ पर दिखाई है अगर आप इसको zoom out करोगे तो you would see कि यही image is basically a collection of 28 by 28 pixels ठीक है और यहाँ पर हर pixel का value आप देख सकते हो यह सारे pixels का value 0 है होना चाहे था 1 क्योंकि यह white है but you can understand थोड़ा flipped है फिर आप यहाँ पर जब आ रहे हो तो in pixels का value 1 है थोड़ा यहाँ जा रहे हो तो यह थोड़ा grey shade है इसलिए यह point 2 है but you get the idea कभी भी pixels को देखो न कि अभी भी किसी image को देखो न तो इसको इस तरीके से imagine आप कर सकते हो कि it is basically a collection of pixels इसको आप एक 2D array में store कर सकते हो और हमारे computers यही करते हैं जब आप उनको बोलते हो images को process करने what they are actually processing is they are processing 2D numpy arrays ठीक है तो यह तो बात हो गई grey scale images की या black and white images की अब मैं आपको दिखाता हूँ colored images का क्या scene होता है so एक colored image में actually 3 channels होते हैं ठीक है और वो 3 channels है red, green and blue basically हमारे primary colors जिनको use करके आप कोई भी और color बना सकते हो ठीक है तो कभी भी कोई भी RGB image अगर आप देखो colored image देखो तो वो actually 3 channels से मिलके बना है this is the top red channel उसके पीछे green और उसके पीछे blue channel ठीक है और हर ये जो sheet है every sheet will add lies a single grey scale image ठीक है यहाँ पे 0 से 255 तक ही values होंगी इसमें भी 0 से 255 तक ही values होंगी और यहाँ पे भी 0 से 255 तक ही values होंगी और generally इनका shape कुछ ऐसा रहेगा 228 x 228 x 3 क्योंकि there are 3 channels तो कोई अगर आप से पूछ ले कि black and white और RGB में क्या difference है तो number of channels का difference है यहाँ पर एक channel है there is only one channel RGB में तेरा 3 channels अब यह presets अगर आपके clear हो गए तो आगे वीडियो में आपको कोई परिशानी नहीं होगी so now let's discuss the most fundamental building block of a CNN that is convolution operation so convolution operation का काम होता है features निकालना एक image के अंदर से और मैंने आपको बताया कि जो शुरू वाले layers होते हैं वो edges detect करते हैं तो अभी मैं आपको convolution operation दिखाऊंगा using edge detection edge detection में कैसे convolution operation काम करता है वो हम लोग देखेंगे ठीक है तो एक बार पहले आपको दिखाता हूँ मैं कि edge detection का output कैसा होता है जैसे कि मालो यह एक image है यह gray scale image है black and white और इसके उपर हमने दो तरह के edge detection किया first हमने एक edge detection किया which was vertical edge detection and you can see यहाँ पे clearly जितने भी vertical edges थे इस image में वो सारे यहाँ पे आपको दिख रहे है first वाले image में और फिर आपने एक और edge detection किया for horizontal edge तो you can see हमारे पास इस picture में सारे के सारे horizontal edges है इसी तरीके से आप slant edge detection भी कर सकते हो किसी भी तरीके का edge आप detect कर सकते हो ठीक है तो output आपको ऐसा दिखाई देगा अब मैं आपको दिखाने वाल हूँ कि यह चीज़ आप mathematically कैसे achieve करते हो also अगर आप से कोई पूछ ले कि edges क्या होते है तो बहुत simple सी बात है edges are basically change in intensity जैसे कि यहाँ पर देखो यह पूरा area जो है यह पूरा जो area यह black है बट यहाँ पे जब आप आ रहे हो तो pixels white हो रहे हैं तो यह आपका एक edge है because यहाँ पे intensity change हो रहा है similarly आप यहाँ पे भी बोल सकते हो intensity change हो रहा है यहाँ पे भी intensity change हो रहा है तो edges होने का मतलब है intensity change होना तो हमें अभी क्या करना है कि mathematically किसी तरीके से edges को detect करना है intensity change को detect करना है क्योंकि एक human eye से आप बहुत easily समझ सकते हो कि yeah there is this edge but एक algorithm यह कैसे detect करेगा उसी का beauty हम लोग अभी देखने वाले वहीं पर convolution operation use होता है तो मैं आपको एक बहुत चोटा सा example दिखाने वाल हूँ जहां पर हमारे पास एक 6 x 6 बहुत ही चोटा सा low resolution image है और हम इसके ऊपर edge detection करेंगे you can see यहां पर ऊपर वाले सारे pixels 0 है which means black है और नीचे वाले सारे pixels white है तो मतलब यह image कुछ ऐसा दिखाई देगा यह image कुछ ऐसा दिखाई देगा ठीक है तो हमें इसके ऊपर edge detection करना है हमें यह पता करना है कि कहां पर intensity change हो रहा है और obviously इसका output ऐसा होना चाहिए this should be the output यह हमारा input है यह output होना चाहिए ठीक है तो क्या से करेंगे so convolution operation करने के लिए आपको एक चीज़ चाहिए होती है जिसको आप बोलते हो filter कुछ जगों पर इसको kernel भी बोला जाता है यह basically एक matrix होता है और generally इसका size 3x3 होता है बट जादा भी हो सकता है जैसे this is a 3x3 filter ठीक है it's basically a matrix of numbers यहाँ पे हम यह जो filter use कर रहे है यह आपका horizontal edge detector की तरह काम करेगा मतलब आपके picture में जितने भी horizontal edges होंगे यह उन सब को detect कर सकता है अब हम क्या करेंगे हम इस filter को उठा के इस image के उपर convolve कराएंगे अब यह जो sign है यह convolution operator का है ठीक है convolution operation कैसे काम करते हैं मैं थोड़ दिर में बताऊंगा बट जैसे आप convolve करोगे आपको एक result मिलता है और इस result को बोला जाता है feature map ठीक है तो image filter feature map तीन चीज़े हैं यहाँ पे ठीक है अब हम लोग start करते हैं हमारा discussion की convolution operation काम कैसे करते है सब convolution operation के लिए आप क्या करते हो कि सबसे पहले इस filter को उठाते हो और इस image के उपर रख देते हो left top पे इस तरीके से आपने इसको उठाया और उपर रख दिया और अब आप क्या करोगे आप item wise multiplication करते हो मतलब यह जो number है इसका multiplication आप इससे करोगे इस वाले का इससे करोगे इस वाले का इससे करोगे and so on और फिर यह जो सारे multiplications होंगे उनको आप add कर दोगे so basically it would look like this minus 1 into 0 plus minus 1 into 0 plus minus 1 into 0 फिर second row फिर third row addition करने से जो number आएगा वो इस cell में जाएगा जैसे कि यहाँ पर you can see सारे number 0 है तो इस cell में 0 आ जाएगा यह हुआ step 1 अब आप क्या करोगे अब आप अपने filter को हलका सा move करोगे right side में और आप यहाँ पर ले आओगे इस जगे पर and you will do the same thing फिर से result 0 आया फिर आप आगे move करोगे इस जगे पर फिर से result 0 आया और last में आप एक step और आगे move करोगे और फिर से result 0 आया ठीक है तो हमने अपना first row के उपर convolution चला के देख लिया अब हम क्या करेंगे एक row नीचे आ जाएंगे so हम यहाँ आ जाएंगे इस जगे पर ठीक है अब यहाँ पर देखो क्या होगा कि यह first row but third वाले में 255 multiplied by 255 multiplied by sorry 255 multiplied by 1 plus 255 multiplied by 1 plus 255 multiplied by 1 so एक बड़ा सा नंबर आ जाएगा बढ़ हमें पता है कि सबसे बड़ा नंबर जो हो सकता है वो 255 हो सकता है तो यहाँ पर 255 आ जाएगा ठीक है फिर हम थोड़ा आगे move करेंगे इसको बकडेंगे फिर से हाँ 255 आ जाएगा फिर हम आगे बढ़ेंगे 255 आप वीडियो पॉस करके calculation चेक कर सकते हो 255 और यह वाला row भी हो गया ठीक है अब मैं एक बार सारा हटा देता हूँ और अब मैं दिखाता हूँ अगला क्या होगा अब अगला हम यहाँ से start करेंगे ठीक है इस बार यह वाला row पूरा 0 यह भी पूरा 0 और यह वाला फिर से 255 फिर हम यहाँ move करेंगे यह भी 255 यह भी 255 और यह भी 255 ठीक है फिर यह वाला भी हमारा सारा हो गया अब हम सबसे last वाले तीन rows के उपर आ जाएंगे ठीक है अब इस case में देखो यह minus 1 तो यह सारे negative 255 हो गया बीच वाला सारा का सारा 0 हो गया और यह सारे positive 255 हो गया तो you can easily do the calculation 0 हो जाएगा तो यहाँ पे 0 move किया यहाँ पे 0 यहाँ पे 0 यहाँ पे 0 ठीक है और अब यह देखो गाईस हमारा feature map क्यासा देख रहा है उपर 0 है नीचे 0 है बीच में आपके 255 वाली values है so basically it would look something like this right you can see यह हमें चाहिए था और यह हमें मिल गया तो इसी को बुला जाता है edge detection यह है horizontal edge detection का example but अगर आप filters को change करो जैसे यह filter है अगर आप इसकी values को change करो तो you can get different type of edge detectors जैसे कि अगर आपके पास यह values है अगर आपके पास यह values है तो this will act as a vertical edge detector आप video pause करके चाहो तो try out कर सकते हो यह जो filter है यह एक vertical edge detector की तरह काम करेगा इसी तरीके से क्या होगा आप कोई और values लेकर के slant edges को detect कर सकते हो इस तरह के edges को detect कर सकते हो तो computer scientist लोगोंने बहुत तरह के filters बना रखे है right filter, left filter, top filter, bottom filter तो आप कोई भी filter use कर सकते हो but the good part is सबसे अच्छी बात क्या है कि deep learning में आप को ये tension लेने की ज़रूरत नहीं है कि इस filter का value क्या होगा ठीक है होता क्या है deep learning में कि आप इन filters को एक random value से initialize करते हो और उसके बाद आपका जो CNN है वो back propagation के through automatically decide करता है कि यहाँ पे क्या values जाएंगी इन शॉर्ट ये filters का value बिलकुल वैसे बिएव करता है जैसे CNN में weights होते हैं CNN में जो weights होते हैं इनका value कितना होगा ये training के time पता चलता है similarly इन filters के अंदर ये values का इन values का क्या number होगा ये भी हमें training करने के बाद पता चलता है depending on the image, depending on the training data हमें बस ये matrix define करने की जरूरत है बाकी सारा काम back propagation handle कर लेता है हमें खुद से filters बनाने की जरूरत नहीं and this is one of the main reasons जिसकी वज़े से CNN इतना successful हो पाया because वो rely नहीं कर रहा है बने-बनाए filters पे वो on the go अपने requirement के हिसाब से filters create कर पाता है ठीक है तो I hope आपको यहां तक समझ में आ गया अब मैं आपको एक अच्छा demo दिखाता हूँ जिससे आपका ये पूरा learning थोड़ा और concrete हो जाएगा So guys, now let me show you a very good demo of convolution ये dplazard.com है इन्होंने एक बहुत अच्छा demo बनाया है मैं इसी को use करके आपको समझाने की कोशिक करूँगा कि convolution काम कैसे करता है So, यहां पे कुछ settings है जैसे इन्होंने दो data sets को रखा है एक है MNIST और एक है fashion MNIST आप दोनों try कर सकते हो मैं फिलाल आपको MNIST के उपर दिखाऊंगा MNIST है तो महाँ पे यह 10 तरह के आपके digits है 0 के उपर काम करते हैं अलग-लग type के filters यहां पर है और यह predefined filters है ठीक है तो यह 4 type के filters है top, bottom, right, left और उसी के variants हैं यहां पर दिए हुए Let's start with left edge filter दो modes है step by step आप operations को देख सकते हो या फिर आप one go में play कर सकते हो यह देखो क्या होगा कि अगर आप step by step करोगे तो एक एक करके यह move करेगा आपका यह जो operator है ठीक है So this is the filter by the way left filter, left edge filter यह रहा और currently हम इस window के उपर operate कर रहे है और यहां पर convolution operation अच्छे से दिखाया हुआ है कि कैसे item wise multiplication हो रहा है और फिर add हो करके यहां पर आपको output मिल रहा है ठीक है So this is the feature map So let's start Step पे click किया तो यह पहला जो area है उसका convolution का result 0 है फिर से मैं step पे click कर रहा हूँ हमने एक right की तरफ move किया और उसका result आ गया यह देखो इस तरीके से हम move करते हैं You can see अब हम जैसे next पे गए अब नीचे आ गए हम लोग and you can see यह सारे calculations हो रहे हैं See यह देखो अब जैसे हम यहां पर आएं तो इसका result is 0.4 because आप जब इस square और इस filter को convolve कर रहे हो तो you are getting 0.4 ठीक है तो एक एक करके दिखाना पॉसिबल नहीं है because थोड़ा बड़ा ही में जाई है तो मैं play पे click कर रहा हूँ and you can see किस तरीके से convolution operation हो रहा है See See I would recommend एक बार आप जाकरके इस page पे try out करो Now let's discuss the results So, यहां पर you can see दो colors आपको दिखाई देंगे red और blue तो red is actually positive activation मतलब जहां पर सच में left edge detect हुआ है वो आपको red से दिखाई देगा जितना जादा red उतना जादा confidently हमारा filter बोल रहा है कि यहां पर एक left edge है अब आपके दिमाग में आ रहा होगा फिर blue क्या represent कर रहा है So blue, red का बिल्कुल उल्टी चीज आपको बता रहा है which is right edge ठीक है तो इस image में right edge भी detect हो रहे हैं और वो negative numbers है ठीक है तो simple ती बात है red is left edge blue is right edge and obviously हमें चाहिए है left edge मतलब हमें सिर्फ red values चाहिए है तो CNN में होता क्या है कि जैसी आपका feature में बनता है आप उसके उपर एक और operation चलाते हो कि आप इन सारे numbers के उपर value लगा देते हो value क्या करता है 0 और max ठीक है अगर negative है तो 0 हो जाएगा और अगर positive है तो जो value अब ही रह जाएगा तो यह जितनी भी red values है इनका value यही रह जाएगा बट जितनी भी यह blue values है since यह negative है इनको replace करके 0 आ जाएगा तो you can imagine फिर जो हमारे पास image बचेगा जो feature में बचेगा उसमें सिर्फ left edge रहेगा ठीक है and that is how this entire convolution operation works ठीक है अब मैं आपको recommend करूँगा कि आप जाओ अलग-अलग digits try out करो या फिर आप passion mnist dataset उठाओ और उसके अलग-अलग आपके जो types है वो try out कर सकते हो you can also try out top filter, bottom filter ठीक है न तो यह आपको काफी perspective देगा चीजों को visualize करने से दिमाग में जाद अच्छे से बाटता है so go ahead and try out this demo so guys अब एक छोटा question आपके लिए अगर आपने अभी तक सब कुछ समझ लिया तो question यह है कि हमने अभी जो example discuss किया था इसमें हमारे पास 6 x 6 का image था 3 x 3 का filter था और इससे हमारा जो map बना feature map वो बना 4 x 4 का तो question यह है कि जब आप 28 x 28 image के उपर 3 x 3 का filter लगा होगे तो feature map का size कितना होगा this is the question video pause करके answer करने की कोशिश करो the answer is 26 x 26 so कभी भी output का shape कितना होगा यह एक formula पर depend करता है मालो आपका image का shape is n x n और आपके filter का shape is m x m तो आपका resultant feature में आपका shape होगा n minus m plus 1 cross n minus m plus 1 this is the output ठीक है यह आपको हमेशा याद रखना है so इस case में output would be 26 x 26 64 x 64 अगर है और आपने 3 x 3 का filter लगा है तो you would be getting 62 x 62 का image feature map ठीक है तो यह थोड़ा आपको याद रखना है आगे हम इसके उपर और discussion करेंगे so अभी तक हम बात कर रहे थे gray scale images का जहाँ पर सिर्फ एक channel होता है what if हमें convolution perform करना है एक colored image के उपर जिसमें 3 channels होते हैं तो यहाँ पर बस आपको एक छोटी सी चीज समझनी है कि आपका जो filter होता है ना अभी तक हमने देखा था कि उसका size 3 x 3 था RGB के case में automatically उसका size assume कर लिया जाता है 3 x 3 x 3 इसका मतलब यह हुआ कि हमारा जो filter है वो भी 3 channel का बन जाता है 1 channel for each R, G and B channels ठीक है तो अब पूरा का पूरा convolution operation कैसे perform होता है कि आप इस image को एक cuboid का form में imagine कर सकते हो like this ठीक है और यह इसका depth है which is 3 और आप इस filter को भी एक छोटे cuboid के form में imagine कर सकते हो जिसका depth same है जो image का depth है और फिर आप क्या कर सकते हो आप यहाँ पे इस box को रख करके slide करवा सकते हो ठीक है मैं आपको एक gif image दिखाता हूँ you can see this is the image यहाँ पर यह box जो है वो इस तरीके से move करेगा you can see I hope you get the idea now comes the important question आप एक बार वीडियो पॉस करके सोच के बताओ कि जब यह convolution operation perform होगा between this image and this filter तो यह जो feature map बनेगा उसका shape क्या होगा I guess आपको समझ में आ रहा है यहाँ पर लिखा हुआ भी है जो resultant होगा वो 4 x 4 होगा single channel single channel क्यों होगा बहुत simple है अगर आप imagine कर पा रहे हो तो आप समझ जाओगे so हमारा यह जो filter है इसमें there are 3 x 3 x 3 मतलब 27 values so जब हम इसको convolve करना start करेंगे इस volume के उपर तो हम सबसे पहले यहाँ पे 27 values को पकड़ेंगे ठीक है तो basically 27 values का 27 values के साथ item wise multiplication हो रहा है और फिर addition हो रहा है so basically आप जब पहली बार यहाँ पे इस filter को रख रहे हो तो you are getting one number जो इस box के लिए आएगा फिर आप इस तरफ move कर रहे हो तो एक और number एक और number एक और number फिर आप नीचे आ रहे हो और उसका corresponding numbers बस आपको मिलने लग जा रहे that is why जब आप एक three channel image का three channel filter के साथ convolution करवाते हो तो आपको एक single channel feature map मिलता है so यह आपको हमेशा याद रखना है कि आपका m cross m cross channel को जब आप n cross n cross channel के filter से convolve कराते हो तो आपको मिलता है m minus n plus 1 m minus n plus 1 single channel feature map यही सबसे बड़े learning है आपे I hope आपको यह पूरी चीज समझ में आगे so अब इस वीडियो में एक last चीज हम लोग discuss करेंगे कि क्या होता है अगर आप एक same image के उपर multiple filters apply करते हो so honestly ऐसा बहुत कम होता है in fact कभी भी नहीं होता कि आप सिर्फ एक ही filter apply करो अपने image के उपर generally आप जादा filters एक से जादा filters apply करते हो ठीक है so जैसे कि मानलो आप ऐसे imagine कर सकते हो कि आपने दो filters apply किया है और पहला जो filter है वो vertical edge detection करेगा दूसरा horizontal edge detection करेगा हो सकता है एक third filter हो जो slant edge detection करें मतलब it depends ठीक है तो इस case में क्या होगा वो आपको समझना है so यहां तक आपको एक बात तो समझ में आ गए होगी कि जब आप 6 x 6 x 3 के साथ 3 x 3 का convolution करोगे तो you will get this feature map 4 x 4 तो एक filter के साथ you will be getting one feature map अगर आपके पास दो filters है तो you will get another feature map of same dimension तीन filters होते तो एक और feature map आ जाता 10 filters होते तो 10 feature maps आ जाते और अब आपके पास अगर दो feature maps है तो आप उनको भी एक volume की तरह treat कर सकते हो like this so यहां पे जो आपका resultant shape हो गया वो हो गया 4 x 4 x 2 और उसको आप एक volume की तरह imagine कर सकते हो जो आगे के convolution layers के लिए input का काम करेगा ठीक है I hope आपको यह बात समझ में आ रही है ठीक है अगर आपके पास 10 filters होते तो फिर आपका resultant हो जाता 4 x 4 x 10 so basically यहां पे यह जो number है it is number of filters used कितने filters आप use करते हो यहां पे उतने ही channels होंगे आपके output में ठीक है I hope आपको यहां तक चीज़े clear हो गई so that's it for the video guys I hope मैं आपको आसानी से समझा पाया कि convolution operation कैसे काम करता है अब आगे के videos में हम लोग कुछ और important topics cover करेंगे जैसे कि strides क्या होते है padding क्या होता है pooling क्या होता है और जब हम यह सारे components पढ़ लेंगे तो हम उनको जोड करके एक CNN का architecture बनाएंगे और फिर उसके आगे के काम हम लोग subsequent videos में करेंगे तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक करना और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब दा चैनल That's it from my side मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाइ